Hello dosto, देखिए बात करेंगे pollination के बारे में। pollination मतलब परागण, हिंदी में कहते हैं परागण। pollination से रिलेटेड जितने भी आपके टर्म हैं, फॉर एग्जांपल जैसे कि जो है आपका इससे रिलेटेड जैसे आपका आता है डाइकोगैमी, प्रोटोगाइनी, प्रोटेंड्री, ठीक है, जो कि ये अवस्थाएं हैं, ये सभी अवस्थाएं आपसे डायरेक्टली परीक्षा में पूछ ली जाती हैं, तो उन्हीं पर हम लोग बात करेंगे सीधा सीधा। pollination, pollination किसे कहते हैं? pollination समझते हैं, pollination किसे कहते हैं। pollination का मतलब होता है the transfer of pollen grain from anthers to stigma is known as a pollination. अब देखिए दो टर्म इसमें आए, एक हो, एक आया the transfer of pollen grain. तीन चीजें सीखिए आप, क्या, एक तो देखिए ट्रांसफर, तीन चीजें सीखिए, एक ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन, किसका ट्रांसफर, किसका, पॉलन ग्रेन का, कहां से, from, from anthers to stigma, anthers to stigma. अब देखिए ये चार वर्ड हैं। ट्रांसफर का मतलब क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह पर जाना, एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफर होना, मतलब एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचना ही तो ट्रांसफर कहलाता है, तो ट्रांसफर हो गया। अब पॉलन, पॉलन का मतलब क्या होता है, जो कि आपका पुष्प का मेल पार्ट होता है। क्या होता है, पुष्प का मेल पार्ट होता है, और ये पॉलन पाए जाते हैं एंथर्स के अंदर। पॉलन ग्रेन जो होता है, जिसे हम हिंदी में कहते हैं परागकण, क्या कहते हैं, परागकण कहते हैं। तो जो परागकण होता है वह कहाँ पर पाया जाता है, एंथर्स में पाया जाता है, एंथर में पाया जाता है। अब थोड़ा सा हम आपको बताएं कि जो भी आपका पुष्प होता है उस पुष्प के लगभग चार भाग होते हैं, उस पुष्प के लगभग चार भाग होते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए, जैसे एक तो होता है आपका कैलिक्स, दूसरा होता है आपका करोला, तीसरा होता है आपका एंड्रोशियम, एंड्रोशियम, और चौथा होता है आपका गाइनोसियम। चौथा कौन सा होता है, गाइनोसियम, ठीक है। अब देखिए कैलिक्स, करोला, एंड्रोशियम और गाइनोसियम के बारे में बात करते हैं। सीधा सीधा थोड़ा सा समझने का प्रयास करें। कैलिक्स जो होता है, कैलिक्स जो होता है वह क्या करता है, कैलिक्स जो है वह, इसे हम लोग हिंदी में कहते हैं बाह्य दलपुंज। क्या कहते हैं, इसे हम लोग हिंदी में कहते हैं बाह्य दलपुंज। इसका जो भी आपने पुष्प में देखे होंगे, हरे कलर के होते हैं। कैसे? ग्रीन कलर के। तो जो भी आपके ग्रीन कलर के होते हैं पुष्प में, जो भी पार्ट आपको पुष्प में ग्रीन कलर का दिखाई देता है वह आपका कैलिक्स कहलाता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने कभी भी कमल, आ, उसका गुलाब का फूल देखा होगा, गुलाब का, तो गुलाब का फूल जो होता है उसमें नीचे देखना हरे कलर के जो दिखाई देंगे वह कैलिक्स कहलाते हैं। कैलिक्स के बाद यह फोटोसिंथेसिस का कार्य करते हैं। किसका कार्य करते हैं? जो कैलिक्स होते हैं वह फोटोसिंथेसिस का कार्य करते हैं। और करोला जो होता है वह पुष्प को सुंदर दिखाने का कार्य करता है। किसका कार्य करता है? करोला जो होता है वह पुष्प को सुंदर दिखाने का कार्य करता है, यानी कि जो पुष्प का रंगीन पार्ट होता है उसे हम लोग करोला कहते हैं। क्या कहते हैं? करोला कहते हैं। और खास तौर पर इनमें से पूछी जाने वाली जो चीज़ होती है वह होती है कि कैलिक्स और करोला की इकाई क्या होती है। तो जो कैलिक्स की इकाई होती है उसे हम लोग सेपल्स कहते हैं, और जो करोला की इकाई होती है उसे हम लोग पेटल्स कहते हैं। क्या कहते हैं? उसे हम लोग पेटल्स कहते हैं। ठीक है, एंड्रोनीशियम की यदि हम बात करें तो जो एंड्रोशियम होता है उसकी, उसे हम लोग मेल पार्ट कहते हैं। किसका? उसे हम लोग मेल पार्ट कहते हैं। किसका? फ्लावर का। और गायनोसियम जो होता है वह आपका फीमेल पार्ट होता है। गायनोसियम जो होता है वह फीमेल पार्ट होता है। ठीक है, थोड़ी सी कोशिश की पुष्प को समझाने की, यदि आप अच्छा समझना चाहें तो कृपया करके मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें botany के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें जाना। आ, पूरा पुष्प बहुत ही अच्छी तरीके से समझाया है, यदि आप समझने का थोड़ा सा प्रयास करेंगे उसमें बहुत ही अच्छी तरीके से समझाया है। बात को आगे बढ़ाते हैं। जो आपका एंडोनीशियम होता है, जो आपका एंड्रोसियम होता है वह कुछ इस प्रकार से होता है। एंडोनीशियम को भी पुनः हमने इसे बांटा, देखिए ये तो होता है फिलामेंट, फिलामेंट, ठीक है, और ये होता है आपका एंथर, एंथर, ठीक है। अब इसी में क्या है, आपके पॉलन ग्रेन बनते हैं। क्या बनते हैं? इसी में पॉलन ग्रेन बनते हैं। पॉलन ग्रेन बन गए। अब देखिए बात को आगे बढ़ाते हैं। जैसे ही पॉलन ग्रेन बने, पॉलन ग्रेन का बन करके यहाँ पर जो लिखा था transfer of pollen grain from, from मतलब से anthers to stigma, anthers to stigma, मतलब एंथर से स्टिग्मा तक पहुंच रहे हैं पॉलन ग्रेन। तो पॉलन ग्रेन का जो प्रोडक्शन हो रहा है वह कहां पर हो रहा है? एंथर्स में हो रहा है। अब बात करें स्टिग्मा की, तो स्टिग्मा यहां पर आ रहा है मां शब्द, तो मां जो होता है स्टिग्मा, मां जो होती है वह कैसी होती है? फीमेल। तो फीमेल पार्ट का जो एक भाग होता है वह होता है स्टिग्मा, और वह कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है, वह कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है पुष्प में। तो जो ऊपर वाला ये जो पोर्शन होता है, ये जो पोर्शन होता है, इसे हम लोग कहते हैं स्टिग्मा। इसे हम लोग क्या कह देते हैं, इसे हम लोग कह देते हैं स्टिग्मा। माँ का मतलब माँ, और माँ होती है कैसी, फीमेल। तो यह फीमेल का पार्ट है। किसका पार्ट है, फीमेल का पार्ट है। और एंथर में पॉलन ग्रेन पाए जाते हैं। अब ये पॉलन ग्रेन जैसे ही स्टिग्मा पर पहुंचेंगे, बस हो गया। पॉलन ग्रेन जैसे ही स्टिग्मा पर पहुंचेंगे, आपकी वह क्रिया ही आपकी क्या कहलाएगी, pollination कहलाएगी। क्या कहलाती है, pollination कहलाती है। क्या कहलाती है, pollination कहलाती है। अब दो चीजें आती हैं कि pollination आपका पुष्प का ही पुष्प में हो गया, या फिर जैसे एक ही पुष्प में दो भाग पाए जाते हैं, एंडोनीशियम और आपका गाइनोसियम। अब देखिए गाइनोसियम पाया जाता है। अब कई कई फ्लावर ऐसे होते हैं जिनमें गाइनोसियम सिर्फ गाइनोसियम पाया जाता है, और कई फ्लावर ऐसे होते हैं जिनमें सिर्फ एंडोनीशियम पाया जाता है। तो जिसमें एक जिसमें गाइनोसियम पाया जाता है उसे हम लोग कह देते हैं स्टेमिनेट फ्लावर या फीमेल फ्लावर, और जिसमें सिर्फ और सिर्फ एंडोनीशियम पाया जाता है उसे हम लोग क्या कह देते हैं, पिस्टिलेट फ्लावर या मेल फ्लावर कह देते हैं। ठीक है, उसके बाद जो एंथर, अब देखिए जैसे pollination, या फिर देखिए जब चार भाग हमने आपको बताए किसके, पुष्प के, जब चार भाग हमने आपको बताए पुष्प के, तो जो पुष्प होता है उसमें चारों भाग कैलिक्स, करोला, एंडोनीशियम और गाइनोसियम, चारों भाग पाए जाते हैं, तो उसे हम लोग कह देते हैं कंप्लीट फ्लावर। क्या कह देते हैं, कंप्लीट फ्लावर कह देते हैं। और जब चारों में से कोई एक भाग हमारे पुष्प में नहीं पाया जाता है तो उसे हम लोग कह देते हैं क्या, उसे हम लोग कह देते हैं इनकम्प्लीट फ्लावर। क्या कह देते हैं, उसे हम लोग इनकम्प्लीट फ्लावर कहते हैं। ठीक है, अब देखिए pollination यदि हवा के माध्यम से हो रहा है, यदि pollination यदि हवा के माध्यम से हो रहा है तो उसे हम लोग कहते हैं एनिमोकोरी। यदि हवा के माध्यम, सॉरी एनिमोकोरी नहीं, एनिमोफिलस, एनिमो, एनिमोफिली या एनिमोफिलस। ठीक है, यदि जल के द्वारा, जैसे फॉर एग्जांपल तालाब में आपके पुष्प लगे हुए हैं, किसी भी आ, किसी भी एक्वाटिक कंडीशन में आपके तालाब में जैसे ही पुष्प लगे हुए हैं, अब वह जो उसका पॉलन ग्रेन था वह पानी में गिर गया, और पानी में गिरने के बाद वह तैर करके किसी दूसरे पुष्प की वर्तिका तक या स्टिग्मा तक पहुंच गया, तो ऐसी कंडीशन आपकी कहलाएगी हाइड्रोफिली या हाइड्रोफिलस। ठीक है, अब देखिए फॉर एग्जाम्पल जिसे हम लोग जल परागण भी कह देते हैं। अब देखिए, मान लीजिए किसी जंतु ने, किसी जंतु ने, किसी जंतु ने अपना, अपनी जैसे चोंच, जैसे फॉर एग्जांपल बटरफ्लाई होती है, ठीक है, जो आपकी मधुमक्खी होती है, ज़्यादातर प्रोडक्शन जो है, ज़्यादातर pollination वह बटरफ्लाई या मधुमक्खी के द्वारा ही देखा गया है रबी सीजन में, ठीक है। तो वहाँ पर क्या होता है, ऐसी कंडीशन जब किसी आ, जंतुओं के द्वारा हमारा परागण होता है तो उसे हम कह देते हैं जूकोरी, ए सॉरी जूफिलस। क्या कह देते हैं उसे हम लोग कह देते हैं जूफिलस, ठीक है। तो ये चीज़ें आप याद रख लेना, यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जाते हैं। क्या किए जाते हैं, यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जाते हैं। अब देखिए, आई होप कि आपको एंथर्स और स्टिग्मा दो चीज़ें समझ में आ गई होंगी। एंथर्स होता है पुष्प का मेल भाग, मेल भाग के ही अंदर दो भाग पाए जाते हैं, एंथर और आपका फिलामेंट, जिसमें एंथर में पॉलन ग्रेन बनते हैं और जो पॉलन ग्रेन होते हैं उनका कहाँ पर पहुंचना, स्टिग्मा तक पहुंचना ही pollination कहलाता है। क्या कहलाता है, pollination कहलाता है, ठीक है। आपको चार टर्म याद रखने हैं, transfer of pollen grain from anthers to stigma is known as a pollination. क्या is known as a pollination. अब देखिए इसमें कंडीशन क्या बनती है, pollination जो होता है वह मुख्यतया दो प्रकार का होता है, लेकिन कभी-कभी तीन। जैसे फॉर एग्जांपल एक होता है सेल्फ pollination, एक होता है सेल्फ pollination, दूसरा होता है ऑफन pollination, ऑफन pollination, और तीसरा होता है क्रॉस pollination, क्रॉस pollination. या फिर यूं कह लें कि पहला सेल्फ pollination, दूसरा क्रॉस pollination और तीसरा जो है वह आपका ऑफन pollination होता है, ठीक है। अब देखिए जो आपका सेल्फ pollination होता है उसे हम लोग ऑटोगैमी भी कह देते हैं। क्या कह देते हैं, ऑटोगैमी। हिंदी में जिसे हम जानते हैं स्वपरागण के नाम से, स्वपरागण। यहाँ पर आता है आपका परपरागण, स्वपरागण, परपरागण हिंदी में। अब देखिए ऑटोगैमी, ऑटोगैमी का मतलब, ऑटो का मतलब क्या होता है, अपने आप। ऑटो का मतलब कोई किसी भी कार्य का स्वयं हो जाना या किसी भी कार्य का अपने आप हो जाना, ऑटो, ऑटो। और गैमी का मतलब होता है गैमेट्स का मिलना, ठीक है। इसी प्रकार से क्रॉस pollination दो अलग-अलग फ्लावर्स के बीच में होता है या दो अलग-अलग प्लांट्स के बीच में होता है, इसीलिए इसे हम क्या कह देते हैं, एलोगैमी कह देते हैं। क्या कह देते हैं, इसे हम एलोगैमी कह देते हैं। इसे हम क्या कह देते हैं, एलोगैमी कह देते हैं। ओपन pollination, इसमें देखिए क्या होता है, जो सेल्फ pollination होता है उसमें जो क्रॉस pollination होने की संभावना होती है वह होती है जीरो से पाँच परसेंट। कितनी होती है? जीरो से पाँच परसेंट। और ऑफन में पाँच से तीस परसेंट, ऑफन में पाँच से तीस परसेंट और क्रॉस pollination में तीस परसेंट से भी अधिक होता है। क्रॉस pollination में नेचुरल pollination जो होता है वह तीस परसेंट से भी अधिक होता है। ठीक है, ऑफन pollination ज़्यादातर आपका ब्रिंजल में देखा गया है, और क्यों, जिसका कारण डायरेक्टली परीक्षा में पूछ लिया जाता है। और ब्रिंजल का सीधा सीधा कारण है हेट्रोस्टाइली अवस्था। क्या अवस्था, कौन सी अवस्था? हेट्रोस्टाइली अवस्था देखी गई, किसमें देखी गई? बैंगन में, ब्रिंजल में देखी गई। तो यहाँ पर डायरेक्टली कुछ क्वेश्चन सीधा सीधा पूछ लिया जाता है कि हेट्रोस्टाइली अवस्था किसमें पाई जाती है। तो हेट्रोस्टाइली जो अवस्था होती है वह आपकी ब्रिंजल में पाई जाती है। ठीक है, किसमें पाई जाती है? ब्रिंजल में पाई जाती है। क्रॉस pollination और सेल्फ pollination को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। सेल्फ pollination और क्रॉस pollination, देखिए सेल्फ pollination और क्रॉस pollination का क्या मतलब होता है, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। सेल्फ pollination, देखिए आपको सीधा सीधा सुनना है, डायरेक्टली आपको सीधा सुनना है और आपको नोट्स बनाने हैं। बाकी आपको परागण शायद है कि दोबारा पढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी, इसकी गारंटी है। दोबारा पढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी, इसकी गारंटी है। और यदि आपको एक भी टर्म कहीं पर भी कोई भी टर्म समझ में ना आए तो आप एक बार क्या करना, एक बार आप हमें मैसेज कर देना, कमेंट सेक्शन में आप हमें बता देना कि सर प्लीज़ यह चीज़ हमें समझ में नहीं आई है, कृपया करके दोबारा से इसे एक्सप्लेन कीजिए। हम आपको किसी ना किसी माध्यम से दोबारा करके एक्सप्लेन करके अवश्य बताएंगे। सेल्फ pollination, सेल्फ pollination का मतलब होता है स्वपरागण। स्वपरागण से मतलब है कि जब एक पौधा, उस पर कोई पुष्प लगा हुआ है फॉर एग्जाम्पल, और उस पुष्प के, उसी पुष्प की, उसी पुष्प के मेल पार्ट से फीमेल पार्ट तक पॉलन ग्रेन के पहुंचने की प्रक्रिया, उसी पार्ट पर, उसी फ्लावर के मेल पार्ट से फीमेल पार्ट तक पॉलन ग्रेन के पहुंचने की क्रिया आपकी क्या कहलाती है? सेल्फ pollination कहलाती है। क्या कहलाती है? सेल्फ pollination कहलाती है। और देखिए दूसरी चीज, जब, जब कोई दो पौधे, जब कोई दो पौधे फॉर एग्जांपल, जब कोई दो पौधों के बीच में अलग-अलग फ्लावर के बीच में, जब किन्हीं दो पौधों पर अलग-अलग फ्लावर के बीच में pollination की क्रिया होती है तो इसे ही हम लोग कह देते हैं क्या, क्रॉस pollination. क्या कह देते हैं, क्रॉस pollination कह देते हैं। क्या कह देते हैं, क्रॉस pollination। मतलब देखिए जब एक आपका पौधा है और उसी पौधे पर कोई पुष्प उपस्थित है और उस पुष्प में क्या कंडीशन है, कैलेक्स, करोला, इंडोनेशियम, गाइनोशियम चारों भाग उपस्थित हैं, तो क्या होगा कि जब उसी पुष्प की या उसी फ्लावर का जो मेल पार्ट है वह फीमेल पार्ट को फर्टाइल करेगा, तो ऐसी कंडीशन आपकी सेल्फ pollination कंडीशन कहलाएगी। और क्रॉस pollination में दो अलग-अलग प्लांट होंगे और दो अलग-अलग प्लांट होंगे, ठीक है, उनके बीच, उनके दो फ्लावर्स के बीच में जब वही pollination की क्रिया होगी तो उसे हम लोग क्रॉस pollination कहेंगे। क्या कहेंगे, उसे हम लोग क्रॉस pollination कहेंगे, ठीक है। अब देखिए एक कंडीशन और आती है इसमें, जैसे मान लीजिए कि पौधा तो एक ही है लेकिन उस पर दो स्थितियां अलग-अलग हैं फ्लावर की, एक फ्लावर इधर लगा हुआ है और दूसरा फ्लावर जो है आपका वह इधर लगा हुआ है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ या यहाँ, यानी कि जब दो अलग-अलग एक ही पौधे पर उपस्थित दो अलग-अलग फ्लावर्स के बीच में जब pollination होता है, एक ही पौधे पर उपस्थित दो अलग-अलग पौधों, दो अलग-अलग फ्लावर्स के बीच में जब pollination होता है तो उसे हम लोग कह देते हैं गिटनोगैमी। क्या कह देते हैं, गिटेनोगैमी कह देते हैं। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कि पौधा तो एक ही है और पुष्प अलग-अलग हैं या फ्लावर डिफरेंट फ्लावर हैं, उनके बीच में जब pollination होता है तो उसे हम लोग क्या कह देते हैं, गिटेनोगैमी कह देते हैं। या और देखिए क्रॉस pollination का सीधा-सीधा पूछा जाता है कि the transfer of pollen grain from anthers to stigma of different plant, different plant कह देता है तो उसे हम लोग कह देते हैं क्रॉस pollination. और जब एक ही पौधे में डिफरेंट फ्लावर के बीच में जब कोई क्रिया pollination की क्रिया होती है तो उसे हम लोग गिटेनोगैमी कह देते हैं। क्या कह देते हैं, उसे हम लोग गिटेनोगैमी कह देते हैं। अब देखिए उसके बाद गिटेनोगैमी के बाद कुछ चीजें आती हैं, जैसे गिटेनोगैमी के बाद कुछ चीजें आती हैं, जैसे आपका इसमें कई चीजें जैसे सेल्फ pollination को प्रमोट करती हैं और कई चीजें जो हैं आपको वह क्रॉस pollination को प्रमोट करती हैं। क्या करती हैं, क्रॉस pollination को प्रमोट करती हैं, और कई चीजें ऐसी हैं जो सेल्फ pollination को प्रमोट करती हैं, ठीक है। तो देखिए अठारह अठारह मिनट का यह वीडियो हो चुका है। ज़्यादा लंबा वीडियो बनाएंगे आपको भी देखने में प्रॉब्लम होगी। इसका हम पार्ट टू, जो कि सिर्फ और सिर्फ क्रॉस pollination और सेल्फ pollination को प्रमोट करने वाले जो भी मैकेनिज्म होते हैं उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये चीज़ें सभी समझ में आई होंगी। इसमें कहीं भी आपको कोई दिक्कत होती हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, हम आपका हम आपको जो है दूसरा एक छोटा सा वीडियो अपने टेलीग्राम चैनल पर बना करके या किसी भी माध्यम से आपको हम प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। और देखिए, यदि आप इसके नोट्स चाहते हैं तो नोट्स हम आपको अपने ही टेलीग्राम चैनल पर study with talented boy जिसका नाम है, वहाँ पर हम इसके नोट्स आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो प्लीज़ चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो चैनल को ज्वाइन कर लें, ठीक है। वहाँ पर आपको सभी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी इस चैनल पर आपको मिलती रहेगी, जैसे haryana ado है, ibps afo है, इन सब चीज़ों के बारे में मेंस एग्जाम की गारंटी के साथ हम आपको तैयारी करवाएंगे, ठीक है। तो pollination, सेल्फ pollination लगभग आपको समझ में आया होगा। आपसे आगे मिलेंगे अगले वीडियो में, ठीक। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।